नमस्कार, मैं हूं प्रमिला दीक्षित। हरियाणा के नूंह में भड़की हिंसा में सबसे ज्यादा किसी की चर्चा हुई है तो वो हैं फिरोजपुर झिरका के विधायक मामन खान। Haryana Police ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने कहा कि उनके खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं। गिरफ्तारी से राहत की मांग के लिए विधायक खान पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट पहुंचे। कोर्ट को पुलिस ने बताया कि उचित छानबीन के आधार पर ही उन्हें आरोपी बनाया गया था। पुलिस के पास कथित रूप से उनके फोन कॉल रिकॉर्ड और अन्य सबूत हैं। आपको बता दें कि पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने मामन खान को गिरफ्तारी से कोई राहत नहीं दी और उन्हें निचली अदालत में जाकर प्रोसीजर के तहत बेल एप्लीकेशन दाखिल करने के निर्देश दिए गए, लेकिन उससे पहले ही Haryana Police की एसआईटी ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले दो बार नोटिस दिए जाने के बावजूद मामन खान Haryana Police की एसआईटी के सामने पेश नहीं हुए थे। मामन खान ने हाईकोर्ट से कहा कि मामले में उन्हें फंसाया जा रहा है। दरअसल जिस दिन हिंसा भड़की थी नूंह में, उस दिन वो नूंह में थे ही नहीं। उनके वकील ने मीडिया से बातचीत में कहा कि पता चला है कि एफआईआर में उनका नाम है। इकतीस जुलाई को विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल की शोभा यात्रा पर कथित रूप से हमला हुआ था। उसके बाद इलाके में हिंसा भड़क गई थी। इसकी आग गुरुग्राम और आसपास के इलाकों तक फैल गई। इस दौरान गुरुग्राम में एक मस्जिद के इमाम की हत्या कर दी गई और इस हिंसा में कुल छह लोगों के मारे जाने की पुष्टि हुई। विधायक मामन खान पर 4 सितंबर को एफआईआर दर्ज करने की बात सामने आई। नूंह पुलिस ने उन्हें इस मामले में पूछताछ के लिए दो बार बुलाया, लेकिन वो जांच टीम के सामने हाजिर नहीं हुए। इस बारे में उन्होंने कहा कि उन्हें सर्दी बुखार हो गया। एफआईआर के बारे में उन्हें गुरुवार को पता चला। मामन खान कोर्ट से आईजी रैंक के अधिकारियों के साथ एक high level special investigation team गठित करने की मांग की गई थी। मामन खान ने कोर्ट से आईजी रैंक के अधिकारियों के साथ एक high level special investigation team गठित करने की मांग की थी। पूरे मामले को इसी टीम को ट्रांसफर करने की मांग भी की थी। इसके साथ ही उन्होंने कोर्ट से टीम को स्वतंत्र रूप से काम करने के आदेश देने की मांग भी की थी। सरकारी वकील ने इस पर कहा कि एसआईटी टीम पहले से बनी हुई है। पुलिस के मुताबिक विधायक खान 31 अगस्त को सम्मन पर हाजिर नहीं हुए। अपनी याचिका में विधायक ने बताया कि उन्हें सर्दी बुखार हो गया है और ऐसे में वो नहीं आ सकते। उन्होंने ये भी बताया कि 26 जुलाई से 1 अगस्त के बीच वो नूंह में थे ही नहीं, वो गुरुग्राम स्थित अपने घर पर थे। सरकारी वकील ने सुनवाई के बाद कहा कि जो भी सबूत हैं वो मामन खान के दावे के विपरीत हैं। उनकी कॉल रिकॉर्डिंग फोन टावर के लोकेशन के जरिए ट्रैक की गई और विधायक के निजी सुरक्षा अधिकारी भी इस मामले में बयान दे रहे हैं, जो खान के दावे को झूठा साबित करते हैं।